स्वयम सहायता समुकी महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार आप सभी को हमारे प्रेणना टीवी चैनल के तरफ से भी दिदी नमस्कार अगर दिदी अभी तक आपने हमारे प्रेणना टीवी चैनल को सब्सकाइब नहीं किया तो प्लीज जल से जल सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आप सभी को DNARLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंसरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दिदी आप सभी को अगत कर दिया जाएगा तो प्लीज हमारे प्रेणा टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अगर दिदी आप पहले से ही DNARLM में जुड़ी हैं तो आप से निवेदन है कि पंच सुत्र का पालन करना बिलकुन न भूलें सापताहिक बैठक, सापताहिक बचत, आंत्रिक उधार, समय स्रुनवापसी, लेखा जोखा, इन पंच सुत्रों का करे पालन और अपने समु को रखे सक्रिय क्योंकि सक्रिय समु को ही योजाओ का लाद दिया जाता है और वरिता भी मिलती है तो चलिए दिदी, ज्यादा ना बात करते हैं, में टोपी की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थमनिल में देखा है स्वयम सहायता समु की महिलाईं बनाएंगी फ्लाई एस से इट आपको बता दे कि यह हर जिले में होने वाला है एनरल्यम राष्ट्री ग्रामी राजीव का मीसन की अंतरगत महिलाओं को स्वालंबी बनाने के लिए तहसील में प्लाई एस से इट और पेवर ब्लाक लगाने की प्लांट तयारी किया जा रहा है इस प्रकार आप सभी को पता होगा कि हर जिले में टी एचार का प्लांट लग रहा है इसी प्रकार फ्लाई एस से इट और पेवर ब्लाक लगाने की प्लांट लगाए जाएंगे इसकी खासियत है कि महिला स्वयम सहायता समू की मदश से यह प्लांट चलाएंगी जी हाँ जिस पकाट टी एचार का काम हज जिले में स्टार्ट हो रहा है और सभी महिलाएं 8000 महिना कमाएंगी इसी प्रकार इस प्लाट में भी दिदी 10,000 तक महिलाएं कमाएंगी समू की महिलाएं इट और पेवर प्लाक बना कर खुद की सप्लाई भी करेंगी प्लाट में समू की महिलाओं के साथ गाओं की अन्य महिलाओं को भी रोजगार मिलेगा इस तरह के नवाचार से महिलाओं की न सिर्फ आय बढ़ेगी बलकी वस्वालंदी भी बनेगी बीना में प्लाट लगाने का मुख्य कारण प्लाई एस सहस्ता से उपलब्थ होना है रिफाइनरी और जेपी वापर प्लाट में बड़े स्तर पर कोईला का उपियोग होता है कोईला जलने के बाद बड़ी मात्रा में फ्लाई एस निगलती है प्लाट के लिए अनुपियोगी प्लाई एस सहस्ता से मिल जाएगा इसे देखते हुए अधिकारियों ने महिला स्वेम सहता समू के माध्यम से यह प्लाट चालू करने की प्लाट बड़ाया है NRLM के अधिकारियों के मुताबिक प्लाट चलाने के लिए आगा सौध गाउं की महिलाय तयार है गाउं के स्याम स्वेम सहता समू के माध्यम के नाम से प्लाट चालू किया जाएगा प्लाट शुरू करने में करीब 10 लाक रुपय का खर्च भी आएगा इसके लिए सासन बैंक से स्वेम सहता समू को रिड दिलाएगा प्लाट चालू होने के बाद महिलाय प्लाट में तयार होने वाली इट और पेवर बलाक बेज कर सहस्ता से चुका सकेगी प्लाट लगाने के लिए गाउं में सास किया जमीन की तलास की जा रही है जमीन मिलते ही प्लांट लगाने का काम सुरू हो जाएगा इससे समू की महिलाओं के साथ साथ गाओं की अन्य महिलाओं को रोजगार मिलेगा इससे गाओं की महिलाएं आतिक रूप से सक्षम बनेगी और परिवार की चलाने में सहयोगी बनेगी आवासों में लगाई जाएंगी इट अधिकारियों ने बताया कि प्लांट लगा कर इट बनाने आसान है लेकिन इट की विक्री मुश्किल काम है इसके लिए अधिकारियों ने तै किया है कि प्लांट में तयार होने वाले इट का उपियोग ग्रामीर छेत्रों में पीयम अवास बनाने में किया जाएगा इसके अलावा जो भी सास किया निर्माण होंगे उनमें भी प्लांट लगाई जाएंगी इससे महिलाओं को इट बेजने के लिए परिसान नहीं होना पड़ेगा प्रयोग सफलता होने पर अन्य तहसीलों में भी प्लांट लगाने की योजना है समू चिनहित किया जाना है बीना में जेपी पावर प्लांट और रिफाइनरी से बड़ी मात्रा में प्लाई एस निकलती है इसलिए महिला समू प्लाई एस से इट बनाने का प्लांट लगाने का प्रयास है इसके लिए समू का चेन कर रही है इसके अलावा जमीन तलासी जा रही है जमीन मिलते ही प्लांट बनाने का काम सुरू हो जाएगा स्वेम साहता समुगी महिला को मिलेगा रोजगार जी हाँ इस प्रकार स्वेम साहता समुगी दीदी को एक और नुकरी मिल जाएगी जिस प्रकार टी एचार में सभी दीदियों को रोजगार दिया जा रहा है कम से कम एक महिलाएं 8000 रुपय महिने कमा रही है और कुछ स्थानों पर प्लांट अभी लग रहे हैं वहाँ पर भी महिलाएं 8000 रुपय महिने कमाएंगी इसके साथ साथ यह भी काम जल्द ही स्टार्ट होने वाला है NRLM राष्ट्री ग्रामीडाजीव का मिशन के अंतरगत महिलाओं को स्वालम भी बनाने के लिए तहसील में प्लाइएस से इट और पेवर बलाक लगाने की प्लांट तयार किये जा रही है इसकी खासियत है कि महिला स्वेम सहता समु की मदस्ते यह प्लांट चलाएंगी जी हाँ समू की महिलाएं ही यह प्रांड चलाएंगी और अच्छा खासा इंकम कर पाएंगी हर महिला को कम से कम 10,000 महिने की इंकम होगी इस प्रकार जो है महिलाएं आगे बढ़ेंगी सबसे बड़ी समस्या देदी हमारे समू में ही होती है कि समू की महलाएं चाहती हैं काम क्योंकि समू में जुड़ने से पहले यही सभी महला सोच के जुड़ी है कि हमें कुछ रोजगार मिलेगा, कुछ काम मिलेगा आठ जार महिने, दस जार महिने, कम से कम छे जार महिने तो मिले जिससे हमारे घर की इस्तिती सुधर सुके तो आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे प्रेणा टीवी चैनल के साथ जुड़े रहिए घबडाईये मत, समु को तोड़िये मत, समु को छोड़िये मत जी हाँ समों को तोड़िये मच छोड़िये मच समों को चलाती रहिए रोजगार हर घर की महलाओं को देना है जी हाँ एनरल्यम मिशन एही है कि हर घर की महलाओं को रोजगार देना है हर गरी महलाओं को भारना है आगे बढ़ाना है तो कैसे बढ़ेंगी जब आपके जिले में बारी बारी से प्लांट लगते रहेंगे सभी दिद्यों को रोजगार मिलेगा काम मिलेगा तो इस्तिती जरूर बहतर होगी पहले से तो बहुत बहतर हो जाएगी तो इसलिए आप सभी से निवेदन है कि अगर आप राष्ट्री ग्राम राजु कामिसन में जूड़ी हैं तो बिलकुल ना हटें समू को तोड़े ना छोड़े ना और जोड़के रखें अगर समू चलाने में किसी प्रकार की दिक्कत हो रही है तो अगर आपको समू चलाने में किसी प्रकार की दिक्कत हो रही है तो चरिए आज के ऊड़े में बस इतना ही धन्नवाद जया जी विका प्रॉब्सक्राइब